नमस्कार दोस्तों, Friendship with maths चैनल में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग Exercise 16A का क्वेश्चन नंबर 34 से करने जा रहे हैं। तो देखिए 34 नंबर क्वेश्चन हम लोग को ये इंटीग्रेट करना है। तो ये जो है सो इम्प्रॉपर फ्रैक्शन है। कौन सा फ्रैक्शन है? इम्प्रॉपर। देखिए ये है इम्प्रॉपर फ्रैक्शन। कैसे? क्योंकि देखिए न्यूमरेटर का डिग्री जो है डिनोमिनेटर की डिग्री से ज़्यादा है। तो पहले इसको हम लोग कन्वर्ट करेंगे किसमें? प्रॉपर फ्रैक्शन में। तो प्रॉपर फ्रैक्शन में कन्वर्ट करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, पहले इसको डिवाइड करेंगे। तो देखिए x का पावर फोर प्लस वन को हम लोग डिवाइड करते हैं किससे? एक्स स्क्वायर प्लस वन से। तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर रखेंगे तो एक्स का पावर फोर आ जाएगा, प्लस एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई किया तो एक्स का पावर फोर हो गया, प्लस वन को एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई करेंगे तो एक्स स्क्वायर हो गया। सेम साइन है, साइन चेंज हो जाएगा, कैंसिल। तो ये हो गया हम लोगों को वन माइनस एक्स स्क्वायर। ठीक है, अब देखिए इसको हम लोग क्या करेंगे, माइनस वन से यदि मल्टीप्लाई करते हैं क्या हो जाएगा, माइनस एक्स स्क्वायर हो जाएगा। देखिए तो ये हो जाएगा हम लोगों को एक्स स्क्वायर को माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा हम लोगों को माइनस एक्स स्क्वायर, और वन को माइनस वन से हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे कितना हो जाएगा, माइनस वन हो जाएगा। ओके, अब देखिए यहाँ पे इसका साइन क्या होगा, चेंज हो जाएगा, ये भी साइन चेंज हो जाएगा, ये कैंसिल हो गया, और वन और वन कितना हो गया, टू हो गया। ठीक है, इतना आगे समझ में। अब देखिए x का पावर फोर प्लस वन को हम लोग क्या ले सकते हैं, ये डिविडेंड है, तो डिविडेंड इक्वल टू क्या होता है, divisor into quotient plus remainder होता है। इसको हम लिख सकते हैं, देखिए इस x का पावर फोर प्लस वन को हम लोग कितना लिख सकते हैं, इतना इंटू इतना, यानी x square plus one into में x square minus one plus two लिख सकते हैं इतना, क्योंकि dividend equal divisor into quotient plus remainder हो गया। अब इस चीज़ को हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे पुट कर देंगे। देखिए यहाँ पे तो इंटीग्रेट हम लोग करना था कितना, जीरो से लेके टू तक, x का पावर फोर प्लस वन है, तो इस x का पावर फोर प्लस वन के जगह पर हम लोग इतना लिख देते हैं इसको, x square plus one into में x square minus one plus two upon में x square plus one with d x लिख सकते हैं इतना। अब देखिए इसको हम लोग क्या करें, अलग अलग डिवाइड कर देंगे यहाँ पे, तो ये हो जाएगा हम लोगों को जीरो से लेके टू तक, ये हो गया x square plus one into में x square minus one upon में x square plus one with d x, इसको अलग अलग कर दिए, इतना ये फर्स्ट टर्म है बाई इतना इंटू डी एक्स प्लस अब ये हो जाएगा two upon x square plus one with d x, limit zero से लेकर कितना तक, टू तक। ठीक है, ये दो टर्म था ना, तो दोनों को हम लोग अलग अलग क्या कि डिवाइड किए विथ डी एक्स के साथ में। अब देखिए यहाँ पे एक्स स्क्वायर प्लस वन से x square plus one cancel हो जाएगा यहाँ पे, तो ये हो जाएगा हम लोगों को जीरो से लेकर टू तक ये हो गया x square minus one d x plus ये टू कॉन्स्टेंट है तो बाहर आ जाएगा, ये हो जाएगा हम लोगों को d x upon x square plus one. Okay, अब इसको हम लोग क्या करेंगे, इंटीग्रेट कर देंगे, ठीक है। देखिए यहाँ पे तो एक्स स्क्वायर डी एक्स कितना होता है, एक्स, एक्स का पावर थ्री अपॉन थ्री, क्योंकि पावर टू है ना, तो two plus one upon two plus one, तो एक्स थ्री अपॉन थ्री हो जाएगा, minus one into d x क्या होगा, डी एक्स, तो डी एक्स का इंटीग्रेशन कितना होता है, एक्स हो जाएगा, लिमिट रहेगा जीरो से लेकर टू तक। देखिए यहाँ पे एक्स स्क्वायर डी एक्स कितना हो गया, एक्स थ्री बाई थ्री हो जाएगा, माइनस, क्योंकि पावर है तो पावर में क्या होता है, प्लस वन ऐड करते हैं ऊपर में भी नीचे में भी, टू प्लस वन कितना हो गया थ्री, नीचे में भी थ्री हो जाएगा, minus one into d x क्या होगा डी एक्स, तो डी एक्स कितना होता है एक्स होता है, प्लस ये हो गया two d x upon one plus x square का इंटीग्रेशन कितना होता है, टेन इनवर्स एक्स होता है, लिमिट जीरो से लेकर टू तक, यहाँ पे लिमिट जीरो से लेकर टू तक। ओके, अब देखिए इसमें हम पुट करते हैं अपर लिमिट और लोअर लिमिट। अब देखिए यहाँ पे टू पुट करेंगे तो टू का क्यूब कितना हो जाएगा, एट अपॉन थ्री माइनस ये हो जाएगा two, minus lower limit put करेंगे तो हो जाएगा जीरो का क्यूब, तो zero minus zero plus two, ये हो जाएगा टेन इनवर्स टू पुट करेंगे टू हो जाएगा माइनस टेन इनवर्स जीरो, ये तो होगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे इसका एलसीएम ले लेंगे तो ये हो जाएगा हम लोगों को थ्री, ये हो जाएगा एट माइनस थ्री टू या सिक्स हो जाएगा, ये तो कैंसिल हो जाएगा क्योंकि जीरो ही हो जाएगा, प्लस ये हो जाएगा two tan inverse two. Okay, अब देखिए यहाँ पे, तो यहाँ पे एट माइनस सिक्स कितना हो गया, टू अपॉन थ्री प्लस ये two tan inverse two tan inverse two, ठीक है। तो ये दोस्तों हम लोगों का इसका रिक्वायर्ड आंसर हो गया। तो I hope दोस्तों ये क्वेश्चन आप लोगों को समझ में आ गया होगा। कहीं डाउट हो दोस्तों तो कमेंट के जरिए पूछ भी सकते हैं। और यदि वीडियो आप लोगों को पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट कीजिए। और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव। देखिए थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन हम लोग ये दिया गया है, तो ये जो है पार्शियल का क्वेश्चन है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे देखिए डी एक्स अपॉन दोनों जो है लीनियर में दिया गया है, प्रोडक्ट ऑफ लीनियर यहाँ पे, ठीक है। तो ये इसका फॉर्मेट क्या है, देखिए यहाँ पे इसका फॉर्मेट रहता है ये d x upon x plus a into x plus b के फॉर्म में। यहाँ पे लीनियर इक्वेशन भी रह सकता है यहाँ पे। तो इसके लिए प्रोसेस क्या है, हम लेट करेंगे यहाँ पे, देखिए लेट करेंगे, यहाँ नहीं कुछ है तो यहाँ पे वन है, यहाँ पे लेट करेंगे कि वन अपॉन ये पूरा एज it लिखेंगे x plus one x plus two equal to a upon linear पहला पार्ट plus b upon second part. Okay, इतना हम इसको लेट करेंगे, ठीक है। Dx के साथ में जो नंबर रहेगा उसको साथ में ये पूरा टर्म को लिखेंगे इक्वल टू ए अपॉन इतना प्लस बी अपॉन इतना। उसको क्या करेंगे, इसका एलसीएम ले लेंगे। तो देखिए ये one upon x plus one x plus two equal to a से मल्टीप्लाई होगा इसका, तो ये हो जाएगा हम लोगों को x plus two plus b times x plus one. इसका एलसीएम कितना हो जाएगा, एक्स प्लस वन और एक्स प्लस टू, ये ना होगा। इसका एलसीएम लेंगे तो x plus one x plus two, तो इससे इसका मल्टीप्लाई, इससे इसका मल्टीप्लाई। अब देखिए ये से ये यहाँ पे क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे तो ये वन इक्वल टू हो जाएगा a into x plus two plus b into x plus one, ठीक है। अब देखिए इससे आगे हम क्या करेंगे कि देखिए यहाँ पे अब लीनियर पार्ट को हम लोग क्या करेंगे, इक्वेट करेंगे जीरो से। यहाँ पे देखिए पहला लीनियर पार्ट ये है, तो यहाँ पे लिखेंगे इफ, यहाँ से हम लोग को ए एंड बी का वैल्यू फाइंड करना है, ओके। देखिए यहाँ पे लिखेंगे if x plus two equal to zero then x equal to कितना हो गया, माइनस टू हो जाएगा, ठीक है। एक्स इक्वल टू कितना हो जाएगा, माइनस टू। अब इसमें क्या कीजिए, इसको इक्वेशन वन लेट कर लीजिए, इसे पुट करेंगे एक्स के जगह माइनस वन, तो लिखेंगे putting the value of x equal to minus two in equation one, ठीक है। देखिए इक्वेशन वन में पुट करेंगे तो क्या, यहाँ तो एक्स है नहीं तो ये हो गया वन। यहाँ पे देखिए ए इंटू, यहाँ पे एक्स से अब माइनस टू पुट कर दिया हो जाएगा minus two plus two plus b, ये हो गया माइनस टू प्लस वन, ये तो होगा। अब देखिए इससे आगे इसको हम सॉल्व करेंगे तो क्या होगा, तो देखिए वन इक्वल टू ये तो खत्म हो जाएगा, तो कैंसिल होकर जीरो आ जाएगा, तो बी टाइम्स कितना, वन में टू गया तो ये हो गया माइनस वन, तो ये हो गया one equal to minus b, therefore b equal to कितना हो गया माइनस वन, ओके। अब देखिए बी का वैल्यू तो हम लोग को फाइंड हो गया। अब हम लोग क्या करेंगे, इस लीनियर पार्ट को हम लोग क्या करेंगे, जीरो पुट करेंगे यहाँ पर, इस पार्ट को लिखेंगे यहाँ पे if x plus one equal to zero, लिखेंगे यहाँ पे if x plus one equal to zero then x equal to minus one, okay. फिर उसी इक्वेशन में हम लोग पुट करेंगे इसको, तो लिखेंगे putting the value of x equal to minus one in equation one, okay. तो देखिए वन में पुट करेंगे तो वन इक्वल टू हो जाएगा a into minus one plus two, ठीक है, प्लस बी इंटू एक्स के जगह पे कितना पुट करेंगे, माइनस वन प्लस वन, तो ये तो जीरो ही हो जाएगा। तो ये हो गया फाइनली हम लोगों को one equal to a into ये वन हो गया, यानी ए इक्वल टू इसका वैल्यू कितना हो गया वन, ओके।
अब देखिए यहाँ ए एंड बी का वैल्यू फाइंड हो गया। इसके बाद लिखेंगे हम लोग नाउ आवर क्वेश्चन बिकम्स. देखिए हम लोग को क्वेश्चन क्या होगा, तो इंटीग्रेट हम लोग को करना था कि वन इंटू इसको इंटीग्रेट करना था, तो इसको हम लेट किए हुए थे, इसको इंटीग्रेट करना था तो इसको हम लेट किए हुए थे क्या कि a upon x plus one plus b upon x plus two with d x. देखिए डी एक्स तो यही रहेगा, ये वन अपॉन इतना को हम लेट किए हुए थे, देखिए यहाँ पे, यहाँ पे ये वन अपॉन इतना को हम लेट किए थे, ए अपॉन इतना प्लस बी अपॉन इतना, इसी को यहाँ पुट कर दिए यहाँ पे। अब यहाँ पे क्या करेंगे हम लोग, ए एंड बी का वैल्यू पुट करेंगे। देखिए तो ए का वैल्यू हम लोग कितना है, वन है, तो one upon x plus one plus b का वैल्यू कितना है, माइनस वन अपॉन में x plus two with d x. इसको हम अलग अलग लिख देंगे यहाँ पे, और लिमिट रहेगा यहाँ से कितना से कितना तक, वन से लेकर टू तक रहेगा, तो वन से लेकर टू तक, यहाँ भी वन से लेकर टू तक रहेगा लिमिट, यहाँ भी वन से लेकर टू तक रहेगा। इसको हम अलग अलग लिमिट में लिख देंगे तो क्या हो जाएगा बताइए, ये हो जाएगा वन से लेकर टू तक, ये हो जाएगा d x upon x plus one minus, क्योंकि प्लस माइनस क्या हो गया माइनस, और ये हो जाएगा हम लोगों को डी एक्स अपॉन कितना एक्स प्लस टू। ओके, अब इसको हम लोग इंटीग्रेट कर देंगे, फाइनली आंसर हम लोगों का आ जाएगा। उसको हम लोग क्या करेंगे, लिमिट यहाँ पे पुट कर देंगे, वही हम लोग का रिक्वायर्ड आंसर आ गया। ठीक है, देखिए इसे आगे इसको सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा, तो यही है। देखिए तो इसका इंटीग्रेशन कितना होगा, डी एक्स अपॉन लीनियर है, यहाँ भी देखिए डी एक्स अपॉन लीनियर है, तो दोनों का इंटीग्रेशन किसमें आएगा, लॉग में आएगा। ठीक है, तो देखिए इसका इंटीग्रेशन हो जाएगा लॉग मॉड में कितना, एक्स प्लस वन, लिमिट कितना कितना तक रहेगा, वन से लेकर टू तक, माइनस इसका हो जाएगा log mod x plus two, limit कितना से कितना तक रहेगा, वन से लेकर टू तक। पुट कीजिए इसमें, देखिए ये हो जाएगा log mod, upper limit put करेंगे तो ये हो जाएगा टू प्लस वन कितना हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, माइनस लोअर लिमिट पुट करेंगे तो ये वन प्लस वन कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा, फिर माइनस अब इसका पुट करेंगे तो ये हो जाएगा लॉग, यहाँ टू पुट करेंगे टू प्लस टू कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा, माइनस यहाँ पे लॉग टू प्लस ये वन प्लस टू तो कितना हो गया, थ्री हो जाएगा। जस्ट हम लोग अपर और लोअर लिमिट को क्या किए इसमें पुट कर दिए हैं। तो अब देखिए ये हो जाएगा log three minus log two, ये हो जाएगा माइनस माइनस ये हो जाएगा लॉग फोर, ये हो जाएगा माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा, तो ये हो जाएगा लॉग थ्री। अब देखिए यहाँ पे अब देखिए इसे आगे स्कूल में सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा, देखिए लॉग थ्री यहाँ भी है, लॉग थ्री यहाँ पे है, तो दोनों को ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा टू लॉग थ्री, ये हो जाएगा माइनस लॉग टू, ये हो जाएगा माइनस लॉग फोर, ठीक है। थोड़ा इसको और सिंप्लीफाई करेंगे तो ये हो जाएगा टू लॉग थ्री माइनस ये हो जाएगा लॉग टू, ये हो जाएगा माइनस लॉग फोर को लिख सकते हैं टू का पावर टू लिख सकते हैं, ठीक है। अब देखिए हम लोग फॉर्मूला पढ़े हैं लॉग में कि लॉग ए का पावर यदि एम रहेगा तो इसका रिजल्ट होता है एम लॉग ये होता है, पावर जो रहता है सब पीछे आ जाता है, प्रोडक्ट में आ जाता है, ठीक है। देखिए ये हो गया टू लॉग थ्री माइनस ये हो गया लॉग टू माइनस, ये टू कहाँ आएगा, इसके पीछे में आ जाएगा, तो इसको लिख सकते हैं टू लॉग टू लिख सकते हैं, ठीक है। इसका फॉर्मूला है। अब देखिए ये हो गया हम लोगों को टू लॉग थ्री, ये माइनस माइनस हो गया प्लस, कितना हो जाएगा थ्री लॉग टू, ये इसका आंसर हो गया। देखिए अगला क्वेश्चन भी सेम उसी फॉर्मेट पे है। ये क्या है, यहाँ पे देखिए linear with d x upon, दोनों यहाँ पे लीनियर ही यहाँ पे, तो इसको लेट कर लेंगे कि लेट न्यूमरेटर तो एज it रहेगा, सबको यहाँ पे कॉपी कर लेंगे, x into x plus two equal to a upon इसका first part plus b upon इसका सेकेंड पार्ट, ओके। अब यहाँ पे इसका एलसीएम ले लेंगे तो ये हो जाएगा हम लोग एक्स प्लस थ्री अपॉन में x into x plus two equal to a का मल्टीप्लाई किसके साथ होगा, एक्स प्लस टू के साथ, प्लस बी का मल्टीप्लाई किसके साथ होगा, एक्स के साथ, अपॉन में x into x plus two, okay. ये कैंसिल हो जाएगा यहाँ पे। तब इस साइड को सॉल्व करेंगे तो क्या आ गया, आएगा x plus three equal to a times x plus two plus b times x. इसको इक्वेशन वन लेट कर लिया यहाँ पे। अब देखिए हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे, अब लीनियर पार्ट को हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे जीरो पहले पुट करेंगे। देखिए यहाँ पे एक्स प्लस टू है ना, तो इसको जीरो पुट करते हैं, तो यहाँ पे लिखेंगे कि if x plus two equal to zero then x equal to कितना हो गया, माइनस टू हो जाएगा, ठीक है। पुट कीजिए इसमें, तो लिखेंगे putting the value of x equal to minus two in equation one. तो जब पुट करेंगे एक्स जब माइनस टू पुट करेंगे तो ये हो जाएगा हम लोगों को minus two plus three equal to a into ये हो जाएगा minus two plus two plus b into minus two. तो देखिए ये तो जीरो ही हो जाएगा, तो थ्री माइनस टू कितना हो गया वन इक्वल टू ये हो जाएगा हम लोगों को माइनस टू बी। तो बी इक्वल टू कितना हो जाएगा हम लोगों को माइनस वन अपॉन टू आ गया। बी का वैल्यू कितना आ गया? माइनस वन अपॉन टू, ठीक है। अब देखिए हम लोग क्या करेंगे, एक बार इस एक्स को हम लोग क्या करेंगे, जीरो पुट करेंगे, ठीक है। देखिए यहाँ पे लिखते हैं आगे कि if x equal to zero then x का वैल्यू जीरो हम लोग इस इक्वेशन में पुट करते हैं, ठीक है। देखिए अब देखिए यहाँ पे x equal to zero in equation one में हम लोग पुट करते हैं। तो देखिए इक्वेशन वन हम लोग को ये है, जीरो पुट कर दिया हो जाए zero plus three equal to a into zero plus two plus b into zero, ये कैंसिल हो जाएगा। तो फाइनली हो जाएगा हम लोगों को three equal to two a. तो यहाँ से ए का वैल्यू कितना निकल गया, थ्री अपॉन टू, ठीक है। अब ए एंड बी का वैल्यू हम लोग फाइंड हो गया है। इसका लिखेंगे हम लोग now our question becomes, now our question becomes, ठीक है। देखिए हम लोग इंटीग्रेशन किसका करना था, देखिए इंटीग्रेशन करना था हम लोग को वन से लेके टू तक। यहाँ पे था एक्स प्लस थ्री अपॉन में x into x plus two with d x था। तो इसको हम लेट क्या किए थे, इस पूरा पार्ट को कितना लेट किए थे, लेट किए थे ए अपॉन ये एक्स प्लस बी अपॉन में x plus two with d x था, ये तो था। इसको हम क्या लेट किए थे, ए अपॉन इतना प्लस बी अपॉन इतना, ये डी एक्स तो एज टी रहेगा। यहाँ पे लिमिट कितना से कितना तक, वन से लेकर टू तक। अब देखिए ए का वैल्यू हम लोग यहाँ से रखते हैं, यहाँ पे थ्री अपॉन टू अपॉन में क्या हो जाएगा एक्स, लिमिट रहेगा वन से लेकर टू तक विथ डी एक्स। अब बी का वैल्यू कितना आया था, बी का वैल्यू हम लोगों को आया था माइनस वन अपॉन टू, तो ये हो गया प्लस हो जाएगा minus one upon two d x के जगह ये तो नीचे वाला तो एज टी रहेगा विथ डी एक्स, ये तो हो जाएगा। देखिए यहाँ पे किए क्या है, ए का वैल्यू हम लोग थ्री अपॉन टू रखे हैं, बी का वैल्यू कितना रखे हैं माइनस वन अपॉन टू रखे हैं, दोनों को डी एक्स के साथ में अलग अलग इंटीग्रेशन में डाल दिए हैं, ठीक है। I hope दोस्तों आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अब देखिए यहाँ से कांस्टेंट है, इसको हम लोग बाहर करेंगे थ्री अपॉन टू, तो ये हो जाएगा हम लोग को डी एक्स अपॉन एक्स। देखिए ये प्लस माइनस हो गया माइनस, ये वन अपॉन टू बाहर आ जाएगा और ये हो जाएगा डी एक्स अपॉन में एक्स प्लस टू, ओके। अब देखिए दोनों लीनियर है तो दोनों का आंसर किसमें आएगा, लॉग में आएगा। डी एक्स अपॉन लीनियर रहेगा तो आंसर किसमें आता है, लॉग में आता है। तो ये हो जाएगा थ्री अपॉन टू, लिमिट रहेगा वन से लेकर टू तक, यहाँ भी और यहाँ भी रहेगा, ओके। अब देखिए थ्री अपॉन टू हो गया, इसका इंटीग्रेशन कितना हो जाएगा log mod x limit one से लेकर टू तक माइनस ये वन अपॉन टू, ये हो जाएगा लॉग मॉड में x plus two limit one से लेकर टू तक, ओके। अब देखिए इसमें हम पुट करेंगे अपर लिमिट और लोअर लिमिट, तो ये हो जाएगा थ्री अपॉन टू, ये हो जाएगा log mod two minus log mod one, okay. एक बार टू पुट किए, एक बार क्या किए वन पुट किए हैं। अपर लिमिट पुट करने के बाद माइनस एन तो ऑटोमेटिक होता है, तो log two minus log one हो जाए, ये माइनस वन बाई टू, ये हो जाएगा लॉग। अब देखिए यहाँ पे टू रखेंगे तो ये टू प्लस टू कितना हो जाएगा फोर, माइनस ये हो जाएगा लॉग मॉड, ये वन प्लस टू कितना हो गया थ्री, ओके।
अब देखिए इससे आगे इसको हम सॉल्व करेंगे तो क्या होगा, देखिए ये हो गया थ्री अपॉइंट टू, ये हो जाएगा लॉग मॉड टू, अब मॉड हटाइए यहाँ से, देखिए तो ये हो जाएगा हम लोगों को थ्री अपॉइंट टू, ये हो जाएगा log two minus log one minus one upon two, ये हो जाएगा log four minus log three हो जाएगा। ओके, अब इस आगे इसको देखिए सॉल्व करते हैं तो कितना आता है। अब देखिए यहाँ पे क्या करेंगे, ये वन अपॉइंट टू यहाँ भी है, वन अपॉइंट टू यहाँ भी है, तो हम लोग वन अपॉइंट टू क्या करते हैं कॉमन ले लेते हैं। तो ये हो जाएगा हम लोगों को थ्री लॉग टू, ये हो जाएगा माइनस थ्री से मल्टीप्लाई कीजिए तो ये हो गया थ्री लॉग वन, माइनस को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस लॉग फोर को हम लोग क्या लिख सकते हैं, टू का पावर टू लिख सकते हैं, माइनस माइनस हो गया प्लस, ये हो गया लॉग थ्री। ओके, अब इसे आगे देखिए इसको सॉल्व करेंगे तो क्या हो गया, ये हो गया वन अपॉन टू, ये हो जाएगा three log two minus three into, देखिए लॉग वन का वैल्यू कितना होता है, जीरो होता है, माइनस इसको क्या लिख सकते हैं, टू लॉग टू लिख सकते हैं, प्लस लॉग थ्री। अब देखिए इसे इसको सॉल्व करेंगे तो क्या होगा, वन अपॉइंट टू, देखिए थ्री लॉग टू में से टू लॉग टू गया तो कितना हो जाएगा लॉग टू, ये तो ख़त्म ही हो जाएगा, प्लस ये हो जाएगा लॉग थ्री। ठीक है, देखिए थ्री लॉग टू में से log two, two log two गया तो लॉग टू हो जाएगा, ये प्लस लॉग थ्री, ये तो खत्म जीरो ही हो जाएगा। तो दोस्तों फाइनली हम लोगों का यही इसका आंसर हो गया। तो I hope दोस्तों ये सारा क्वेश्चन आप लोगों को समझ में आ गया होगा। कहीं डाउट हो तो कमेंट के जरिए पूछ भी सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट कीजिए। Thank you for watching.